तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे Allopurinol के बारे में। अब इस Allopurinol जो मेडिसिन है या फिर जो ये chemical chemical name salt name है, इसके फ़ायदे क्या हैं, बात करेंगे इसके डोज के बारे में, साइड इफेक्ट के बारे में, क्या क्या प्रिकॉशन आपको रखना है। तो वीडियो जो है शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखेगा। तो दोस्तों मेन जो है आपका Allopurinol, इसको बहुत सारे ब्रांड बनाते हैं, बहुत सारी कंपनियां बनाती हैं, अच्छी अच्छी कंपनियां बनाती हैं, जो कि आप खुद भी जो है स्क्रीन पर देख रहे होंगे। और ये जो मेडिसिन है ना, डेढ़ सौ एम जी में आती है, ढाई सौ एम जी में आती है, तीन सौ एम जी में, सौ एम जी में, इस प्रकार से ये जो है अवेलेबल होती है। तो दोस्तों चलिए अब बात करते हैं इस मेडिसिन का क्या-क्या यूज़ है और क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं। तो मेनली ये जो है Allopurinol जो आपकी जो मेडिसिन होती है ना, ये बनाई जाती है gout के लिए। Gout जैसे कि आपका uric acid बढ़ गया, अगर uric acid बढ़ जाएगा तो आपको क्या होगा, gout की बीमारी हो जाएगी। अब इस कंडीशन में क्या होता है कि आपके जॉइंट्स में जो है दर्द होता है, इन्फ्लामेशन, स्वेलिंग आ जाती है, इस टाइप से प्रॉब्लम होती है gout में। अब इसमें होता क्या है दोस्तों, जैसे कि जोड़ होता है ना, तो आसपास क्रिस्टल जैसा जमा होने लगता है, क्रिस्टल फॉर्म में जमा होने लगता है जोड़ के आसपास। और वैसे ही किडनी के ऐसा ही होता है, किडनी के आसपास भी जो क्रिस्टल जो है वो इकट्ठा होने लगता है gout में। अब देखिए गाउटी अर्थराइटिस जिसको कहते हैं, उसमें जो है इस मेडिसिन को डॉक्टर देते हैं। और किडनी स्टोन है, अगर गुर्दे में पथरी वगैरह है तो उसमें भी डॉक्टर इसको चलाते हैं। इसके अलावा जोड़ों में दर्द होता है, जैसे कि मैंने बताया कि जोड़ों में दर्द है gout की वजह से, तो उसमें तो देते ही हैं। जैसे कलाई वगैरह है, कलाई में भी आपके पेन हो सकता है। तो इधर देखिए एक चीज़ और है, इधर अल्कोहल, अल्कोहल एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है gout के लिए। अगर आप बहुत ही ज़्यादा जो है अल्कोहल लेते हैं, बहुत ही ज़्यादा मतलब मात्रा में अल्कोहल लेते हैं, तो एक ये सबसे बड़ा कारण है gout होने का। इसके अलावा देखिए आपका अगर वज़न बहुत ज़्यादा है और कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा आपका बढ़ा हुआ है, तो उसमें भी इस टाइप से gout की परेशानी होती है। तो इधर मैंने बता दिया आपको, ये जो Allopurinol है, ये gout uric acid जो बढ़ गया है उसको कम करने के लिए, gout की बीमारी के लिए यूज़ में इस मेडिसिन का हम लेते हैं। तो चलिए डोज़ के बारे में बात कर लेते हैं। तो एक टैबलेट जनरली एक दिन में एक ही बार लेना होता है। और मेनली क्या है, जो एस आर होती है, सस्टेन रिलीज़ होती है, धीरे धीरे रिलीज़ होती है। तो जनरली एक टैबलेट आपको डॉक्टर एक दिन में एक ही बार देंगे और ढाई सौ तीन सौ एम जी के आसपास देते हैं। बाकी इसके अलावा आपकी क्या कंडीशन है उस चीज़ पर डिपेंड करता है, उसके लिए डॉक्टर आपको बताएंगे, लेकिन जनरल डोज इसका एक टैबलेट एक दिन में है। और इसको लेना होता है खाना खाने के बाद, और सिंपल पानी के साथ आप इसको ले सकते हो। अब इसे कौन-कौन ले सकते हैं, तो मेल फीमेल दोनों ही ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए और प्रेगनेंसी में इसको नहीं लेना है। अब बात आती है इसको कब तक चलाया जाता है, तो ये डिपेंड करेगा। जब आप अपना ब्लड टेस्ट करवाएंगे तो उसमें देखना है uric acid कितना बढ़ा हुआ है। अगर ज़्यादा बढ़ा है तो ज़्यादा दिनों तक चलेगी मेडिसिन, और ज़्यादा नहीं बढ़ा है तो कुछ ही दिन चलेगी मेडिसिन। तो उस चीज़ पर डिपेंड करेगा। फिर उसके बाद क्या होगा कि आपका हर महीने आपका ब्लड टेस्ट होगा, उसमें देखा जाएगा कि uric acid आपका कंट्रोल में आया है या नहीं। तो ये सारी कंडीशन होती है, सारी फैक्टर होते हैं। अब साइड इफेक्ट के बारे में बता देता हूँ मैं इधर पर। तो साइड इफेक्ट में नोजे टाइप हो सकता है, आपको दस्त लग सकते हैं, या फिर देखिए लीवर की बीमारी है ना तो उस कंडीशन में डॉक्टर सलाह करके ही लेना है। और लीवर की आपकी रीडिंग थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है जब आप ये मेडिसिन लेते हो तो। तो लीवर की बीमारी में डॉक्टर से सलाह करके ही लें तो बेहतर रहेगा। अब इधर कोई दूसरी मेडिसिन आप पहले से खा रहे हैं, ले रहे हैं तो वो ले सकते हैं कि नहीं? तो देखिए इस टाइप से Allopurinol वाली नहीं होना चाहिए। बाकी इसके अलावा कोई मेडिसिन चल रही तो वो ले सकते हैं, या फिर अधिक जानकारी के लिए जो है आप डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। अब इधर बात करते हैं इसका रिजल्ट और फ़ायदे के बारे में। तो देखिए जैसे कि मैंने बताया कि डिपेंड करेगा आपकी प्रॉब्लम पर, बीमारी पर, कितना uric acid बढ़ा है, कितनी gout की प्रॉब्लम है, तो उस चीज़ पर डिपेंड करता है। तो देखिए आप इसको दस पंद्रह दिन लेंगे ना तो दस पंद्रह दिन में ही आपको इसका फ़ायदा जो है नज़र आने लगेगा। अब कुछ कुछ जो है आपको प्रिकॉशन रखना है, या मैं कुछ एडवाइस दूंगा अगर आप ये मेडिसिन लेते हो तो, जो कि आपको फॉलो करना है अगर आपको अच्छा रिजल्ट चाहिए तो। जैसे कि अल्कोहल हो गया, smoking, junk food, fast food, मीठा, ज़्यादा फैटी खाना, कार्बोहाइड्रेट वाला खाना, तेल मसाले वाला खाना, ये सब आपको बंद करना है अगर आपको इसका अच्छा फ़ायदा चाहिए तो। अब देखिए इसके अलावा वज़न को कम करना बहुत ही ज़रूरी है आज की डेट में। वज़न ज़्यादा है तो उससे बहुत सारी बीमारियां होंगी, इसलिए आप जो है एक्सरसाइज वगैरह करते रहिए, वज़न कम करिए, ये सब आप करिए तो बहुत ही अच्छा जो है इस मेडिसिन का और जल्दी रिजल्ट जो है आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों छोटी सी जानकारी थी इस मेडिसिन के बारे में, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इधर ही खत्म होता है, और वीडियो लेकिन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए, और इस टाइप से वीडियो मैं डेली बनाते रहता हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप देखते रहिए और बने रहिए आपके अपने चैनल में knowledge4indian.